जैसा कि आप लोग को पता है कि स्पार्क इंसिटूट जम्मो की ज़रफ से 26 जनवरी से एक इनिशियटिव को शुरू किया गया है जम्मो कश्मिर में रहने वले उन सबी सुनेंट्स के लिए जो ओन्लाइन जेकेसस्वी एक्जाम्स के तैयारी करना चाहते हैं एस्पेशली फॉर दी अपकमी एक्जाम ऑफ नाइप तैसिल्दार एंपटवारी ओन्लाइन बैच की जो टाइमिंग रहेगी इट विल भी फॉर्म टैन एम टो ट्वेल नून अलड़ी हम लोग इस पारे में बात कर चुके हैं कि वीकली शेडियूल आप लोगों का क्या रहने वले डेली दो क्लासिस होंगी और उनकी जो क्लासिस हैं वो एक ए घंटे की हर एक दिन में अपलोड की जा रही है जो भी सुदेंट्स इन एक्जाम की तायारी करना जाते हैं दे विल हाव तो जस्ट सब्सक्राइब आवर ओफिशल यूटूब चैनल स्पार्क इंस्ट्टूट का जो भी ओफिशल यूटूब चैनल है यूटूब पर आप लोगों को सब्सक्राइब करना है और विल बी तोटली फ्री आफ कर अफ फिर ब्स बस अक्षा बाइच न एक इस बैच इस भाम से लख एफिशल यूट आप अप रहने वाले Further moving next This was the schedule of history हम लोग अलड़ी lecture 1 में Indus Valley Civilization के बारे में बात कर चुके हैं जिन students ने वीडियो नहीं देखी है वो playlist में जाकर इसको check out कर सकते हैं हम लोग अलड़ी Vedic Age के बारे में बात कर चुके हैं again आप लोगों को वीडियो playlist में मिल जाएगी और आज के जो topic रहने वल है it will be very interesting topic it will be very enlightened topic क्योंकि आज हम लोग बात करेंगे Buddhism और Jainism के बारे में हम लोग आज बहुत धर्म और Jain धर्म के बारे में बात करेंगे आज हम लोग बात करेंगे बहुत धर्म के founder Gautam Buddha के बारे में उनकी life history के बारे में Buddhism की teachings के बारे में हम लोग बात करेंगे examination point of view से relevant जो भी previous days में आए हुए questions है उनको साथ साथ में discuss करते हुए हम लोग Buddhist councils और same as the case with Jainism में हम लोग life history of Mahavir Jain के बारे में बात करेंगे और Jain councils के बारे में भी बात करेंगे along with some other sub topics also जो भी students मेरे बारे में जानना चाहते है वो इस particular slide को pause करके देख सकते है so without wasting any time further moving next so this is the topic of Buddhism ये तीन lines आप लोगो ने definitely सुनी होंगी so the lines are which means I go for refuse to the Buddha मैं भुद के पास जाना चाहता हूं धमम शरणम गच्छामी मैं धम के पास जाना चाहता हूं क्याना का मतलब मैं धम को follow करना चाहता हूं and संगम शरणम गच्छामी मैं संग को follow करना चाहता हूं अब ये धम क्या है संग क्या है इनके बारे में हम लोग आगे जलकर बात करते हैं further moving next so this is the idol of Gotham Buddha बहुत धर्म कि अगर हम लोग बात करें उनके founder जैसे कि हम लोग सब जानते he was Gotham Buddha जिनको हम लोग शाक्यमूनी के नाम से भी जानते हैं इनको हम लोग तथागत के नाम से भी जानते थे बुद्ध का literal meaning होता है enlightened one ये question जेके SSB में पूछा गया हुए as well as ये SSC में भी पूछा गया हुए इसके लावा इनका बर्थ इनके बर्थ के अगर हम लोग बात करें इनका बर्थ नेपाल में हुआ कब हुआ पूर्णिमा के दिन में हुआ जिसको आज के टाइम पे हम लोग भुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते है लगबक एप्राल मही के मांथ में ये भुद्ध पूर्णिमा सेलिब्रेट की जाती है पूर्णिमा का little meaning full moon ही रहते है full moon day रहते है जिस दिन पूरा चांद होते है तो नेपाल में इनका जन्म 563 BC में हुआ इसापूर 563 में हुआ और कहां पर हुआ कपिल वस्तु नाम के डिस्ट्रिक में लुंबिनी नाम के गाउं में at 563 BC in लुंबिनी विलेज at कपिल वस्तु नेपाल on the day of Purnima he took the birth अगर हम लोग बात करें इनके royal patrons की आने वले समय में हम लोगों को एक king देखने को मिलते है Moran dynasty के third king रहे King Ashok Samraat Ashok ने Gautam Buddha का जो जन्मस्तली थी उनका जो birth place था उसके उपर रुमान दई पिलर बनवाया so as to mark the memory of his birth place ये question भी previous year में पूछा हुए इनके बच्पन के नाम की बात करें तो इनके बच्पन का नाम था सिधार्थ पिता के अगर हम लोग बात करें इनके पिता एक राजा थे जो basically कपिल वस्तू के ही राजा थे और ये शाक्य क्लाइन को बिलोंग किया कर देते है शाक्य क्लाइन ठेक है ध्यान दखना इसके उपर question पूछा हूँ माता की अगर हम लोग बात करें इनको जन्म दे दिया महा माया ने but unfortunately सिधार्थ की आयू केवल स्टेप मदर थी कुछ जंगों पे इनकी स्टेप मदर जो कि इनकी सोतेली मा इनकी मौसी भी बताया गया है जिनका नाम था महा प्रजापती गौतमी कुछ जंगों पे प्रजापती गौतमी के नाम से भी जाना जाते है प्रजापती गौतमी इनकी पहली महिला शिष्य भी थी और इनी महाप्रजापती गौतमी के कारण इनको गौतम का नाम भी दिया जाता है तो जो गौतम नाम इनको दिया जाता है वो इनकी स्टेप मदर या सौतेली मा, मासी महाप्रजापती गौतमी के कारण दिया जाता है 16 साल की आयू में इनका विवाह हो जाता है यशोधरा नाम की महिला के साथ में और यशोधरा से इनको एक पुत्र जन्म लेता है जिसका नाम था राहुल बच्पन की अगर हम लोगात करें तो गौतम बुद्ध एक घोड़े के साथ में खेला करते थे जिसका नाम था कंठक कोशन काफी कॉमनली पूछा जाते है कि गौतम बुद्ध के घोड़े का नाम क्या था और इनका जो छारती था वो था चन्ना चारटीर हम लोग बोलते है जो रथ चलाता है सारती ठीक है उसका नाम था चन्ना 29 साल की उमर में ये अपना जो राज पैलेस था जो अपना रॉयल पैलेस था उसको छोड़ देते हैं अपने प्रिया घोड़े कंठक के साथ पर और जब ये अपना घर छोड़ देते हैं उस इवेंट को बुद्धिस लिट पेचर्ज में महा भिनीश कर्मना के नाम से जाना क ग्रेट रेननसियेशन इसको हमनों ग्रेट गुइंग भी बूलते हैं तो सवाल ये उठता है कि इन्होंने अपना घर क्यों छोड़ा तो इसके पीछे हम लोगों को कहीं सारी सोरीज देखने को मिलती हैं एक बर ही अपने सारती चन्ना के साथ में अपने रच पे सवार होक जो सिधार्त गौतम थे वो अपने नगर के ब्रह्मन पर निकलते हैं और वो रास्ते में क्या देखते हैं वो रास्ते में ये देखते हैं कि एक वृद्ध महिला है जिसकी जो पीठ है वो जुक चुकी है तो उसको कूब पढ़ गया हुए और इस कारण से वो अपने सारती चन्ना उनको बताते हैं कि ये इनके कर्मों के फल हैं जब वो वापिस आते हैं कुछ सोच विचार करते हैं और फिर दुबारा से कुछ समय के बाद में कुछ दिनों के बाद में जब वो दुबारा नगर के ब्रहमन पर निकलते हैं तो दूर से उनको चिलाने की आवाज आ तो जब वो पास में जाते हैं तो वो यह देखते हैं कि एक व्यक्ती के शरीर पर कूड पड़ा हुआ है उसको लेप्रॉसी नाम का disease होगे, कुछ रोग होगे उसको और फिर जब वो अपने सार्थी चन्ना को बूछते हैं कि ये इनको क्या होगे तो सार्थी चन्ना का वही जवाब होता है कि ये इनके कर्मों के फल है इनके बाद में जब वह वापिस घरा जाते हैं कुछ सोच विजार करते हैं और अगेन कुछ दिनों के बाद में जब वह वापिस जाते हैं नगर के ब्रह्मन पर तो उनको देखने को मिलती है एक dead body जिसको चार लोग कंधा देकर अंतेश्टी के लिए लेकर जा रहे होते हैं और फिर वो अपने सार्थी चन्ना को पूछते हैं कि ये इनको क्या होगे तो वो उनको वही जवाब देते हैं कि ये इनके कर्मों के फल हैं इनकी मृत्यू हो चुकी है और जब वो वापिस घर आते हैं तो उनको कहीं ने कहीं इन चीजों का ऐसास होने लगता है कि अपने palace में रहकर वो एक royal जो life है उसको spend कर रहे हैं बट basically life का जो सच है वो नहीं जानते हैं इस कारण से वो अपना घ्रह का परित्याग कर देता है 39 साल की उमर में clear point तो 39 साल की उमर में इनोंने अपना घ्रह का त्याग क्यों किया एक तो उन सभी events के कारण और दूसरा सत्य की खोज के लिए इनोंने अपना घ्रह त्याग किया और सत्य की खोज के लिए जब इनोंने अपना ग्रहत्या किया, तो इनको किस की जरूरत पड़ेगी? इनको जरूरत पड़ेगी एक टीचर की, ठीके? इनके गुरू की अगर हमने बात करें, इनके दो गुरू रहे, एक जिनका नाम था अलारा कलाम, एक जिनका नाम था उद्रक रामपुत्र, लगबग 6 साल, डिफरेंट डिफरेंट जगों पे रहने के बाद में, डिफरेंट डिफरेंट गुरू के सानिते में रहने के बाद म इनको 35 साल की उमर में, क्योंकि 29 साल की उमर में उन्होंने अपना घ्रहत्या किया, 6 साल के बाद में, 35 साल की उमर में, गया नाम की जगे में, जो आज़िय टाइम पे बिहार में जगे, इनको निर्वान प्राप्त हुआ जिसको हम लोग enlightenment भी बूलते हैं जिसको हम लोग बूलते हैं कि इनको भोध प्राप्त हुआ जब भोध प्राप्त हुआ तो क्या करेंगे तो अपने उस भोध का उपदेश देंगे So he delivered his first sermon इन्होंने अपना सबसे पहला उपदेश दिया सारनात में जिसका topic था धर्म चक्र परावरतन Turning of Wheel of Law इनके disciples के अगर हम लोग बात करें इनके शिश्यों के बात करें तो तपासो और मालिक इनके सबसे पहले शिश्य बने जबकि जो आनंद थे वो इनके सबसे प्रिय शिश्य थे सबसे पहली महिला शिश्य के बारे में बात करें अलड़ी बात कर जोकें तो इनके सबसे पहली जो शिश्या थी वो थी महाप्रजपती गौतमी मेल को हम लोग शिश्य लिखते है और फीमेल को हम लोग लिखते है शिश्या विपरित शब्दों में हम लोगों को ये चीज़ देखने को मिलती है तो जो इनकी पहली महिला शिश्य थी शिश्या थी, शिवस प्रजपती, गौतमी, उनी गौतमी के नाम पे इनको कहा जाता है, गौतम, और बौध होने के कारण इनको कहा जाता है, बुद्ध, बुद्ध का मतलब, एनलाइटेड वन, अलड़ी बात की हुई है हम लोगों ने, ठीके, ठीके, तो इन्होंने सबसे पेला जो उपदेश दिया, वह कहां पे दिया, वह साधनात में दिया, जिके-स बिम में कोश्टिं काफी कॉमन है, जिके-स बिम में, पूछआ जाते हैं, और इन्होंने जो अपने सबसे जयादा अब्देश दिये, सबसे ज्यादा जो अब्देश दिये, वो दिये श्रावस्ती नाम की जगे में, जो की कौशल में थी, कौशल एक महाजनपत था, further moving next, at the age of 80 years, 80 साल की उमन में, 483 BC में, he attained महापरी निर्वान, इनको महापरी निर्वान प्राप्त हुआ, महापरी निर्वान का मतलब है कि इनको मृत्यू प्राप्त हुई, इसके बीचे भी हम लोगो कहीं सरी स्टोरीज देखने को मिलती है, तो basically, यह जो मुद्रा आप लोगों को देखने को मिल रही है, यह जो पिक्चर आप लोगों को देखने को मिल रही है, कि गौतम बुद्र लेटे हुए, इनका एक हाथ इनके एक सिर के नीचे, यह मुद्रा जो basically है, यह इनकी basically महापरी निर्वान की मुद्रा है, कहना का मत यह इनकी deathbed है, तो यह temple हम लोगों को आज भी देखने को मिलता है, कहाँ पे कुशिनगर, जो की UP में है, ठीक है, moving next, So these are the five great events and symbols that are associated with the life history of Gautam Buddha, जन्म के अगर हम लोगों बात करें, तो Gautam Buddha के जन्म के साथ में हम लोगों को तीन symbols देखने को मिलते हैं, One was elephant, one was lotus and one was bull, now question comes कि यह symbols उनके जन्म के साथ में अधारित क्यों हैं, यहाँ पे हम लोगों को एक चीज देखने को मिलती है, कि जब इनका जन्म हुआ, कब हुआ, पुर्णिमा के दिन हुआ, जिसको हम लोग आज के टाइम पे बुद्ध पुर्णिमा के रूप में celebrate करते हैं, तो जब इनका जन्म हुआ, तो जन्म से एक रात पहले, इनकी जो माती जिन्नों ने इनको जन्म दिया, महा माया, महा माया को एक स्वपन आता है, उनको एक ड्रीम आता है, कि एक हाथी ने अपनी सूंड में एक lotus का फूल पकड़ा हुए, एक कमल का फूल पकड़ा हुए, और इस कारण से elephant और lotus जो है, यह symbol जिनके birth के साथ में associated है, along with bull also, महा बनीश कर्मना की अगर हम लोग बात करें, जब इन्होंने अपना great renunciation किया, जब इन्होंने अपना ग्रह का परित्याग किया, तो उसके साथ में जो associated symbol है, वो है horse क्यों, क्योंकि इन्होंने अपने गोड का विरिक्ष है, धर्म चक्र पारवर्तिन के अगर हम लोग बात करें, turning of wheel of law, symbol is wheel, और death, महा परे निर्वान के अगर हम लोग बात करें, यहां पे हम लोग को दो symbols एकने को मिलते है, one is footprints and one is stoop, दियान रखना यह जो word है, यह stoop होते है, यह stoopा नहीं होता, ठीक है, this is stoop, ठ ठीक है, यह महा बुद्धी टेंपल है, बिहार में, जहां पे गौतम बुद्ध को बुद्ध प्राप्त हुआ, ठीक है, this is the महा बुद्धी टेंपल, and this is that benyan tree, sorry, people tree, people का व्रिक्ष है, and it is assumed कि यह people का व्रिक्ष, उस people के व्रिक्ष जिसके नीचे गौतम बुद्ध को निर उसकी पांचवी पीडी है, आप लोगों को picture के back side में यह महा बुद्धी टेंपल दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, यही temple है, इस temple के back side में यह people का व्रिक्ष है, और यह, this is Sanchi Stoop, which is a very famous stoop in MP, मदर प्रदेश में यह stoop है, So, this is stoop, Buddhist literature की और language के बारे में बात करते हैं, see, वैदेगेज में हम लोगों ने Hinduism के लोग को लेकर कुछ literature के बारे में बात की, basically वो Hinduism के literature नहीं है, वो basically India के literature है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि that Hinduism is not a religion, it is just a way of living better life, बुद्धिस literature के अगर हम लोग बात करें, इनको हम जाते हैं, और इस word पिटक का मतलब होता है, इसको पिटाका के नाम से भी जानते हैं, इसका मतलब होता है बास्केट, तो इसको हम लोग पिटक क्यों बोलते हैं, क्योंकि पुराने समय में जो लिखने का literature था, वो तार के पत्रों की उपर लिखा जाता था, वो लीवस की उ आला जाता था, इस कारण से इसको कहा जाता है, पिटक या पिटाका, और ये कितने हैं कोल मिला कर, ये तीन हैं, विने पिटक, सूत पिटक और अभी धम पिटक, विने पिटक की बात करें, इडी इस दा बुक ओफ डिसिप्लिन, विज इस कंपाइल बाइज स्टुडेंट उपाली, then comes सूत पिटक, which is the largest Buddhist literature, और इसमें हम लोगों को गौतम बुद्ध के द्वारा देए गए उपदेश देखने को मिलते हैं, it contains बुद्ध सर्मन्स, and it was compiled by आनद, आनद कोन थे, ये इनके सबसे प्रिय शिश्य थे, his favorite pupil, then comes अभिधम पिटक, अभिधम पिटक में हम हम लोगों को कुछ philosophical principles देखने को मिलते हैं, और इसको compile किया गया मोगलीपुत्तिस्या के दुआरा, एक ही परसन का नाम है, मोगलीपुत्तिस्या, इसके लावा हम लोगों को एक literature और देखने को मिलते है, number of Jatak, तो Jatak की संख्या है, 547, previous year में काफी बारी एक कोशन काफी commonly पूचा जाते हैं, तेक है, approximately 550 बीस को लिखने, approximately 550, तेक है, और किस language में ये literature लिखे गए, ये पाली language में लिखे गए, अगर हम लोग वेज की बात करें, अगर हम लोग उपनिशत की बात करें, पुरानों की बात करें, तो वो किस में लिखे गए, वो संस्क्रीट लाकर हम लोगों को चार बुदिस कंसल देखने को मिलते हैं, जो examination point of view से बहुत ज्यादा relevant है, सबसे पहली हुई, 483 BC में, ध्यान एकना 483 BC year important है, reason being, ये वही साल था, जब गौतम बुद्ध को महा परी निर्वान प्राप्त हुआ, कहने का मदब उनकी death हुई, तो उसी साल में हम लोगों को सबसे पहली बुदिस कंसल देखने को मिलती है, जगा थी राजगीर, ये जगा बिहार में, इसको गरीवी राज के नाम से भी जाना जाता है, और किस किंग के अंडर में होई, अजाच शत्रु नाम का किंग था, जो की हर्यंका डानेस्टी के किंग थे, उ और इसको लीड करने वले लीडर का नाम था, मह कसपा, रिजल्ट के अगर हम लोगों को बात करें, पहली बुदिस कांसल में हम लोगों को विने पिटक और सूथ पिटक की कंपाइलेशन देखने को मिलती है, सेकिंड बुदिस कांसल के बात करें, तो इसके ठीक 100 साल के बा सो जगा, इट वाज वैशाली, वैशाली नाम की जगा भी बिहार में ही है, और किंग का नाम था काल अशोक, इसको काकवर्न के नाम से भी जानते हैं, और ये नाग डैनेस्टी के किंग थे, इसको शिशुनाग डैनेस्टी भी कहा जाता है, आगे चलकर हम लोग बात हर्यंका डैनेस्टी कौन थी, नाग डैनेस्टी कौन सी थी, मौर्यंस कौन लोग थे, कुशान्स कौन लोग थे, इन सब के बारे में आगे जलकर बात करेंगे, इस सेकिंड बुदिस्ट काउंसिल को लीड किया सेबक आमीने, और इसमें हम लोगों को रिजल्स में देखने तो 250 BC में King Ashok के अंतरकत में पातली पूत्र बिहार में ये 3rd Buddhist Council होती है और इसको लीड किया जाता है मोगली पूत तिस्या के दौरा जिसने 3rd पिटक अभिधम पिटक को भी कंपाइल किया था हम लोगों ने अभी बात की है इसके बाद में ठीक है 3rd पिटक अभिधम पिटक मोगली पूत तिस्या सो इन 72 एडी ठीक है अब ये एडी की शुरुवात हो जोकी हुई है 1st century एडी भी इसको कुछ जगों पे लिखा जाता है 1st century एडी कश्मीर कुंडल वन में ये 4th Buddhist Council हुई JKSSB के दुवारा काफी कौमन ये कोशन पूछा जाता है कि 3rd Buddhist Council कहां पर हुई कश्मीर में हुई 3rd Buddhist Council के किंग कों थे कनिश्क थे जो कि कुछान्डा इनिस्टी के किंग थे और इसके लीडर्स में हम लोगों को प्रेजिडेंट देखने को मिलते है या लीडर देखने को मिलते है वासुमित्र और जो इसके वाइस लीडर थे वाइस प्रेजडेंट थे वो थे अश्वगोश अश्वगोश के दुवारा लिखी हुई बुद्ध चरित्र के बारे में भी हम लोग आगे चलकर बात और इसी Buddhist council में हम लोगों को results में देखने को मिलते हैं that Buddhism got divided into Hinayana and Mahayan ये दो sect हम लोगों को Buddhism के देखने को मिलते हैं यहां पर Hinayana and Mahayan So this was the famous topic of Buddhism जो की examination point of view से काफी relevant था और बहुत से questions हम लोगों ने साथ साथ में discuss किये जो की previous days में generally पूछे गए थे So make sure कि आप लोग पूरे topic को properly देखें और previous days के questions को साथ साथ में करते रहे So that जो upcoming exams है उसमें कोई भी कमी आपकी तरफ से हमारी तरफ से पिलकुल भी नहो अगर आप लोगो कोई भी doubts हो देए topic के regarding किसी BGC के regarding do comments below So we will definitely respond to them So further moving next This is the map of This is the political map of India Around 500 BC 500 Shatabdi Isapurv का ये बारत का map है जहां पे हम लोगों को कहीं सारे महा जनपत देखने को मिल रहे हैं कुछ जनपत भी देखने को मिल रहे हैं Already इस map को हम लोगों ने Last जो हम लोगों ने lecture discuss किया था वैदिक एज का वहां पे भी discuss किया था यहां पे हम लोगों को Kuru महा जनपत देखने को मिल रहे है इंदर प्रस्त पांचाल देखने को मिल रहे है जिसकी कैबल THी आहीचत्र Kaushal देखने को मिल रहे है Shravasthi, Ayodhya इसी कैबल थी मल्न देखने को मिल रहे है और 16 महा जनपदों के बारे में हम लोगों को कहां से देखने को मिलते हैं एक Buddhist literature अंगतूर निकाए इसके बारे में बात करते है अंगतूर निकाए से हम लोगों को एचीज देखने को मिलती है that there were 16 महा जनपद in ancient India जिसने भी ये वाला lecture, वैदी केज का lecture नहीं देखा हुआ आप लोग प्लेलिस्ट में जाके वैदी केज का lecture देख सकते है so as to make it clear Buddhism का topic हमारे लिए complete है from the examination mode of view हम लोग बात करने वाले हैं जैनिजम के बारे में तो जैन धरम के अगर हम लोग बात करें और founder के अगर हम लोग बात करें यह काफी important question है जो कि काफी सारे students गलत करते है that founder was Mahavir Jain make sure the founder was not Mahavir Jain the founder was Rishabhdev previous year में काफी बारी question पूछा जाता है आज भी पूछा जाता है reason being क्योंकि कहीं सारे students है वो इस question को Mahavir Jain टिक कर दे तो आज के बाद में आप लोगों को यह चीज़ क्लियर रहने चीए that the founder of Jainism was not Mahavir Jain he was Rishabhnaath और Rishabhdev so the first तिर्थांकर was Rishabhnaath और Rishabhdev जिनका emblem था बुल question पूछा जाता है the 19th तिर्थांकर was a female who was Malinath जिनका emblem था water pot कुम्भ कुम्भ मतले है the 23rd तिर्थांकर was Parshavnath emblem was snake the 24th तिर्थांकर was Vardhaman Mahavir whose emblem was loin हम लोगोंने इस पर्टिकुलर टॉपिक में Mahavir Jain की life history के बारे में बात करनी so this was the idolic image of Mahavir Jain Vardhaman Mahavir के अगर हमने बात करें 540 BC से लेकर 468 BC यह इनका time period रहा इनको हम लोग Jain Dharam के real founder भी consider करते he was the last तिर्थांकर of Jainism 24 गुरुओं में सबसे आखरी गुरु यही रहे जन्म के अगर हम लोग बात करें 540 BC कुंडा ग्राम मुजफरपूर बिहार विशाली में इनका जन्म हुआ पिटा के अगर हम लोग बात करें के अगर हम लोग बात करें लिशावी प्रिंस चेतक की बेहन थी त्रिशला और त्रिशला ही महावीर जान की मा भी थी इनके बच्मन का नाम महावीर जान के बच्मन का नाम था वर्दमान और इनकी जो विवा हुआ वो हुआ यशोधा के साथ में ठीक है गौतम बुद की बात करें तो उनका विवा यशोधारा के नाम के साथ में हुआ ठीक है वही पर अगर हम लोग बात करें यशोधा से इनको एक पुत्री ने जन्म लिया और इनकी बेटी का नाम था प्रियदर्शना इनको अनोजा के नाम से भी जानते थे और प्रियदर्शना के हस्बेंड जो की इनके दामाद थे उनका नाम था जमाली और आगे चलका जमाली इनके पहले शिश्य भी बने तीस साल की उमर में अपने माता पीता की डेथ के कारण अपने बड़े बाई नंदी वर्दन की अनुमती लेकर इन्होंने अपना ग्रह त्याग किया and he became ascetic, ascetic मतलब सन्यासी, यह सन्यासी बन गए, अब यह सन्यास क्या होता है, सन्यास क्या होता है, इसके बारे में हम लोग अलड़ी वैदिक एज में बात कर चुके हैं, जिन भी सुनन्स ने वह वाला लेक्चर नहीं रेखा हुआ, प्लेलिस में जाकर आप लोगों को वह वाली वीडियो मिल जाएगी, so make sure कि आप लोगों को वह वाली वीडियो देख लें, अपने सन्यास के बार्वे साल में, इन के गाउं में, जो की रिजुपाली का नदी के किनारे था, साल के व्रिक्ष के नीचे, he attained कैवल्य, इनको कैवल्य पराप्त हुआ, ठीक है, और इसी के बाद से हम लोग इनको महावीर के नाम से जानते हैं, इनको जितेंद्र के नाम से जानते हैं, जितेंद्र मतलब जिसने अपने सभी senses को conquer कर लिया हो, इनको निगरंथ के नाम से जानते हैं, free from all bonds, जो भी रिष्टे नाते थे, वो उनसे अब परे हो चुके थे, अपने कैवल्य अटेंड करने के लगबक 30 सालों तक इन्होंने जो भी जैन धर्म की टीचिंग सी, उनको बढ़ावा दिया, उनको प्रीच किया, और finally he attained निर्वान, इनकी मृत्यू हो जाती है, 72 साल की उम्र में, पावा नाम की जगे में, जो की पत्ना में, बिहार में इनकी डेत हो जाती है, he attained निर्वान, तो निर्वान की अगर हम लों बात करें, बहुत धर्म में भी हम लोंको निर्वान प्राप्ती देखने को मिलती है, तो बहुत धर्म में जो निर्वान गौतम बुद्ध को प्राप्त हुआ, वो तब हुआ जब उनको बहुत प्राप्त हुआ, और जब उनकी मृत्यू हुई, तो उसको कहा जाता है, महापरी निर्वान, तो ध्यान लगना, आप लोग डिफरेंस भी च चेक आउट कर सकते हो, आप लोग compare कर सकते हो, comparative study कर सकते हो, तो इसली यह चीजह है, रिकॉल रहती है, प्रिवेस यह में आयो है कहीं सरे questions, इन्ही topics में सरे रहते हैं, फृर्दर मुविंग नेक्स, तो इस आर दी फाइव नोबल टूट्स, फाइव नोबल टूट्स में हम इन सा मतलब non-valence, अपारिग्रह, अपारिग्रह का मतलब होता है, do not acquire property, property acquire ना करना, और ब्रह्मचारे का मतलब था, observe celibacy, अब ब्रह्मचारे क्या था, ब्रह्मचारे के बारे में भी हम लोग last lecture में, वैदिक एज के lecture में अलड़ी बात कर चुके हैं, make sure, अगर आप लोगो ने वो lecture नहीं देखा हुआ, तो आप लोगो वो ले lecture, एक बड़ी देख लें, ताकि आप लोगों को ब्रह्मचारे क्या है, सन्यास क्या है, इन सब की clarity रहे, प्रिवेस एर में एक कोशन काफी commonly पूछा जाता है, कि इन में से कौन सा noble truth महावीर जैन के द्वारा add किया गया ये इनके 23rd तिर्थांकर पार्शवनाथ के द्वारा दिये गये थे, ठीक है, और 24 तिर्थांकर महावीर जैन के द्वारा दिया गया ब्रह्मचारे, clear up? त्रीरत, अभी हम लोग जिस बारे में बात करें, this is the philosophy of जैनिजम, त्रीरत ना हम लोगों को देखने को मिलते हैं, सम्यक ज्यान, सम्यक आचरन और सम्यक दर्शन, right knowledge, right action, right faith, then comes the जैन literature, the oldest जैनल लिटेचर वर पूर्व, जो पुराने जैनल लिटेचर से उनको पूर्व कह जाते हैं, और पूर्व की जो संख्या थी, वो थी 14, आगे चलकर हम लोगों को इन पूर्व की compilation देखने को मिलते हैं, इन अंग और अगम, अंग या अगम की जो संख्या थी, वो थी 12, और इनको compile किया गया प्रकृत language में, द्यानिक न, अभी हम लोगों को ने बात की, कि जो धर्म था, उसके जो literature से, उनको पाली language में compile किया गया था, तो बहुत धर्म की language क्या रही, पाली, वही पे जैन धर्म की language क्या रही, प्रकृत language रही, 6th century BC में, approximately ये दोनो, ideological philosophies का, हम लोगों को जनम देखने को मिलते हैं, भारत में, two sects of jainism, जैन धर्म के, डो sect, one was दिगंबर, and one was श्वितंबर, दिगंबर की, अगर हम लोग बात करें, दिगंबर को हम लोग, see, दिगंबर stands for, दिग and अंबर, दिग का मतलब होता है, sky, अंबर, अंबर, हिंदी का शब्द वस्त्र, वस्त्र का एक परयायवाची शब्द ह अंबर, मतलब की, clothes, तो cladding, है ना, तो दिगंबर का little meaning मन जाता है, sky clad, या इसको naked भी लिखते है, वही पर अगर हम लोग बात करें, श्वेतंबर की, तो श्वेतं मतलब white, और अंबर मतलब cladding, तो श्वेतंबर का little meaning होता है, white clad, आप लोगों को ये चीज़ पता होगी कि, जैन दरम में हम लोगों को, दो सन्यासियों के, दो सन्यासि बेसिकल लिए देखने को मिलते है, एक वो लोग, जो पूरी तरह से नगना वस्था में रहते, नेगड वस्था में रहते हैं, और एक वो लोग, जिन्होंने, जिन्होंने white color के कपड़े पहने हो दें, और आ होते हैं वो अपने मूँ के आगे वाइट कलर का मास्क लगा के रखते हैं ध्यान देना बुदिजम और ज्यानिजम ये दोनों जो आइडिलोजिस हैं इनका एक बहुत ही ज्यादा प्रॉमिनेंट जो फोकस रहते हैं जो जो चीज रहती है जिसको ये लोग बहुत ज़्यादा फॉलोग करते हैं वो अहिंसा है ठीक है नौन वोलेंस है तो दिगंबर्ज और स्टॉटंबर्ज में क्या डिफरेंस है बैसिकली हम लोगों को इचीज देखने को मिलती है कि 3rd century BC में जब मौरे काल आया तो मौरेंस के टाइम प्रेड में मगद में अकाल बड़ा और जब मगद में अकाल बड़ा तो उस वक्त बदरबाहू वहां पर थे और बदरबाहू ने उस वक्त मौरेंस के जो फाउंडर थे चंदरकुप्त मौरे से ये कहा कि आपने जो नंदों के खिलाफ में लड़ाई लड़ी उसके कारण जो हुआ खून कराबा उसके चलते ये अकाल हम लोगों को देखने को मिल रहे और इसका प्रायशित आपको करना चाहिए इसका प्रायशित आपको करना चाहिए तो ultimately क्या होते है जो चंदरकुप्त मोरे हो दें वो जैन धरम को फॉलो कर दें वो जैन धरम को अपना ले दें हम लोग आगे चलकर भी इसके बारे में बात करेंगे that he adopted जैनिजम वही पे अगर हम लोगों उनके grandson अशोक की बात करें तो अशोक adopted बुदिजम तो जो चंदरकुप्त मोरे थे उन्होंने जैन धरम की दि उत्तर भारत की तरफ पे चलेगे उत्तर भारत मगत से उत्तर की तरफ पे था नेपाल जहां पे हम लोगों को आज भी हिमाले देखने को मिलते हैं और नगनावस्ता वहां पे फॉलो कर पाना almost impossible था इस कारण से उन लोगों ने अपने पूरे जीवन केवल वाइड कपड़ पहनने का निश्य किया था उनको कहा जाता है श्वितंबर शेक्ट वाज साटेड बाद्र बाहू एंड श्वितंबर सेक्ट वाज फांडड बाहू इनको हम लोग स्थूल बद्र की नाम से भी जानते हैं देन कम्स दा जैन काउंसिल्स जैसा कि हम लोगों ने बुद्धिस काउंसिल्स के बारे में बात की यहां पे हम लोगों को जैन काउंसिल्स देखने को मिलते हैं बुद्धिस काउंसिल्स हम लोगों को चार देखने को मिलते हैं जैन काउंसिल्स हम लोगो केवल दो ही देखने को मिलते हैं सबसे पहली जो जैन काउंसिल होई वो तीसरी पूरव थे वो इनके पूराने टेक्स थे जो इनके पूराने लिट्रेटरसे उनको पूरव कहा जाता था तो इन पूर्व को रिप्लेस किया गया कम्पाइल किया गया बारा अंग में इनके लिट्रेटरस को अंग के नाम से जानतें सेकेंड जैन काउंसल जोकी 5th century AD में ही पांचवी शताब दी इसवी में हुई वल्लभी नाम की जगे में कोश्चन ये प्रिवेशन में पूछा हुए कि वल्लभी नाम की जगे कहां बर है तो वल्लभी नाम की जगे गुजरात में लीडर का नाम था देव रिद्धी गानी और यहां भी हम लोगों को देखने को मिलती है फाइनल कंपाइलेशन ओफ ट्वेल अंग एंड ट्वेल उप अंग सो थीज वर्दी रिजल्ट्स ऑफ जैन काउंसल कोश्चन आप लोगो कैसे पूछा जा सकता है ध्यान दीजी कोश्चन आप लोगों को यह पूछा जा सकता है वन देड दा फस्ट जैन काउंसल टुक प्लेस तो ऑप्शन में देगा थर्ड सेंचुरी बीसी फिफ्ट सेंचुरी एडी थर्ड सेंचुरी एडी फिफ्ट सेंचुरी बीसी तो अंसर विल भी थर्ड सेंचुरी बीसी कोश्चन पूछा जा सकता है ध्यान दा फस्ट जैन काउंसल टुक प्लेस एड फिर ऑप्शन में मिल जाएगा पाटले पोत्र वल्ला भी राजग्री है या वैशाली तो अंसर विल भी पाटले पोत्र टो फिर उसे एक जैन कांसल के ऊबर आप लोगों को कहीं सारे कोशेन को मिल गॅएं से मेल भी सिम्पल पॉसिबल बूगों कुछोसं गोन को करिलने वहां से हम लोगों को प्रीवेश में बहुत बारी कोशन देखने को मिल ते हैं So make sure कि यह चीज आप लोगों को जाद रहे I have tried my best to make it as simple as possible But still अगर आप लोगों को कोई भी राउट सहूं Do comments below, we will respond to them So that's all for today आप लोगों में से जिस भी student को हमारे offline batch को join करते है हर Tuesday को हमारा offline batch चुरू होते है आप लोग उस batch को join कर सकते है और हमारे साथ में जुढने के लिए आप लोग हमारे Spark Institute की mobile app को download कर सकते हैं Google Play के उपर आप लोगों को ये app मिल जाएगी इसमें आप लोगों को free test, free demos, classes even ये सब चीज़ें देखने को मिल जादी है So that's all for today, thank you जादी में जादी है